एक दो तीन आज तुम मज़े करूंगा मज़े इतने ज्यादा पैसे ये पैसे तो मैं छीन के रहूंगा जाहे जो मर्जी हो जाए एकत्तर बहत्तर अरे अंकल आपको क्या हुआ अरे आप पूंदे हो सोरी अंकल मुझे माफ कर देना ये पकड़ो बेटा मेरे यहां पे दस रुपए गिर गया है आप मुझे वो ढूंड के दोगे अंकल मेरे पास तो इस वक्त जेब में लाख रुपिया है मैं क्या करूंगा दस रुपए को ये लो आप सो रुपए पकड़ो बेटा आपके पास एक लाख रुपिया है जी अंकल जी बेटा बच्पन से लेके आज तक मैंने पूरी जिंदगी काम किया मेहनत की पर आज तक मैंने एक लाख रुपिया कभी नहीं देखा मेरा खाब है कि मैं जिंदगी में कभी एक लाख रुपिया देखूंगा पर लगता मैं नहीं देख पाऊंगा ये मेरा खाब कभी पूरा नहीं हो अंकल इसमें रोने वाली क्या बात है आप मुझे अपना बेटा समझीए आपने अपना खाब पूरा करना है ना ये लो आप अपना खाब पूरा कर लो अराम से बेटा ये पूरा एक लाख है जी बाबा पूरा एक लाख रुपिया है ये कितने का नट है बेटा अंकल जी ये एक हजार रुपे का नोट है एक हजार रुपे का नोट है जी अंकल बेटा मेरा एक और खाब भी है वो ये कि मैं चाहता हूँ कि मैं कभी एक लाग रुपे अपनी जेब में भी डालू आप चाहे तो मैं ये खाफ भी पूरा कर सकता हूं पेटा हां जी जी कुई बात न अंकल, आप जेब में डाल इसको डालो जेब में जी अंकल शुक्रिया बेटा, अगर आप न होते तो शाइद मैं कभी भी जिन्दगी में अपना फाफ पूरा नहीं कर पाता बेटा बहुत बहुत शुक्रिया बेटा कोई बात नहीं बबाथ नहीं? आज लाठे कहां है यह इदर इदर अंकल जी मेरे पैसे ते तो जओ तूम से पैसे बेटा बबाक जी अभी तुम अन्ये आपको दिये एक लाथ और पिया एक लाथ रूपिया हाँ जी मुझे तो नहीं पता आपने कौन सा मुझे एक लाख रुपिया दिया अंकल जी अभी तो आप में जेब में डाले एक लाख रुपिया दिया है मने आपको बेटा मुझे अंधा समझ के अब मुझे चुना लगा रहे हो बेटा ऐसी बात मत करें बेटा मुझे कोई आपने एक लाग रुपिया नहीं दिया बावा जी आपने अपी जेमे डालाएं बचाओ बचाओ वा क्या हो अंकल बेटा मेरी आंके खराब है मेरी बीवी ने अपना गुर्दा बेच के मुझे एक लाग रुपिया दिया है और ये कमबक्त मुझे वो छीनना चाता है अब तो मैं पूरी जिन्द की खुशी खुशी गुशारूगा अब धोके बाद अंधे मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूगा तू चाहे जमीन में भी घुश जा मेरी जिन्द की अजाम में डार कर खुशी तो गुशी तो गुशारना चाहता है तुझे पढ़ेंगे तुझे अब तुझे